दोस्तों, sunil gavaskar को तो हम सब जानते ही होंगे। वे टीम के पूर्व कप्तान और सफल सलामी बल्लेबाज रहे हैं। वे विश्व में महान बल्लेबाजों की लिस्ट में शामिल किए जाते हैं। sunil gavaskar का जन्म मुंबई महाराष्ट्र में हुआ था। sunil gavaskar दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। इन्हें प्यार से लोग सनी भी बुलाते हैं। इन्हें अपने कॉलेज के दिनों से ही एक अच्छे क्रिकेटर के रूप में देखा जाता था। उनकी cricket खेलने के स्टाइल को सभी लोग बहुत पसंद किया करते थे। वे सबसे सफलतम बल्लेबाजों में माने जाते हैं। इन्होंने बल्लेबाजी से संबंधित कई कीर्तिमान स्थापित किए हैं। sunil gavaskar विश्व के दिग्गज क्रिकेटरों में से एक हैं। इन्होंने अपने समय में कई सारे रिकॉर्ड बनाए हैं तथा कई सारे रिकॉर्डों को तोड़ा भी है। इसके अलावा वे अपने समय में दस हजार रन बनाने वाले विश्व के एकमात्र खिलाड़ी हुआ करते थे। चौंतीस शतक लगाकर इन्होंने सर डॉन ब्रैडमैन का रिकॉर्ड तोड़ा था। अपने स्कूल के समय से ही गावस्कर एक अच्छे क्रिकेटर के रूप में अपनी एक पहचान बना चुके थे। उन्नीस सौ छियासठ में गावस्कर को भारत के बेस्ट स्कूल बॉय का अवार्ड मिला था। सेकेंडरी शिक्षा के अंतिम दो वर्ष में लगातार दो डबल शतक लगाकर उन्होंने सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लिया था। कॉलेज के समय से ही लोग उनके खेल के दीवाने हुआ करते थे। उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्हें वेस्टइंडीज दौरे के लिए टेस्ट टीम में चुना गया। इन्होंने बल्लेबाजी से संबंधित कई कीर्तिमान अपने नाम स्थापित किया है। गावस्कर ने विश्व cricket में तीन बार एक वर्ष में एक हजार रन से भी ज्यादा बनाए हैं। अपने पंद्रह वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय cricket करियर में गावस्कर ने चौंतीस शतक लगाए तथा एक सौ पच्चीस टेस्ट मैचों में दस हजार से भी ज्यादा रन बनाए और दस हजार रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर sunil gavaskar बने। इनकी हर पारी और रन ऐतिहासिक हुआ करते थे। वेस्टइंडीज के खिलाफ खेलते हुए पहले मैच के बाद ही गावस्कर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छा गए। cricket में आभूषण कहे जाने वाले गावस्कर ने ओ डी आई मैच में अपनी टीम के लिए ठोस आधार प्रस्तुत किया है। वे सौ मैचों का कीर्तिमान भी इंग्लैंड में बना चुके हैं। गावस्कर cricket के एक अद्वितीय पहेली हैं। अपनी बल्लेबाजी की ओर से cricket खेलते समय भी वह सबसे सफल बल्लेबाजों में माने जाते थे। गावस्कर को विश्व में सर्वोपरि खिलाड़ियों में माना जाता है। वह इकलौते खिलाड़ी हैं जिन्होंने वेस्टइंडीज के विरुद्ध सत्ताईस टेस्ट मैचों में सत्ताईस सौ उनचास रन बनाए हैं। इंग्लैंड के विरुद्ध अड़तीस मैचों में चौबीस सौ तिरासी रन बनाए। पाकिस्तान के विरुद्ध चौबीस टेस्ट मैचों में दो हजार नवासी रन बनाए और ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध बीस टेस्ट मैचों में पंद्रह सौ पचास रन बनाए हैं sunil gavaskar ने। cricket के मैदान में अद्भुत प्रदर्शन और रिकॉर्ड तोड़ने के कारण वे विश्व के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में से एक हैं। अगर आप sunil gavaskar के फैन हैं तो इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि आज हम इस वीडियो में sunil gavaskar से जुड़ी हैरान करने वाली बातें भी बताएंगे। उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में न्यूजीलैंड के दौरे के समय गावस्कर ने भारतीय cricket टीम का नेतृत्व किया, जिसमें भारत विजयी रहा। उस समय उन्हें भारतीय cricket टीम का कप्तान नियुक्त किया गया। उस समय sunil gavaskar ने कई रिकॉर्ड और कीर्तिमान स्थापित किए। उन्होंने चौंतीस शतक लाए, जो उस समय में सबसे ज्यादा थे। इसी प्रकार शतक बनाने और रन बटोरने के मामले में सबसे आगे निकल गए।
हालांकि कुछ समय बाद एलन बार्डन ने उनका यह रिकॉर्ड भी तोड़ दिया और उनके सबसे ज्यादा शतक का रिकॉर्ड बीस साल तक रहा और बीस साल के बाद उनका यह रिकॉर्ड मुंबई के ही sachin tendulkar ने तोड़ दिया। कहते हैं एक बार वे अपनी कार से कहीं जा रहे थे, अचानक उनकी कार के सामने एक आदमी आ गया। उन्होंने कार का ब्रेक लगाया और कार से उतरकर उस आदमी के पास गए और बोले, अरे अरे भाई देख कर चलो वरना रन आउट हो जाओगे। उस आदमी को यह पहचानने में जरा भी देरी नहीं लगी कि वह sunil gavaskar हैं। sunil gavaskar के बारे में एक आश्चर्यजनक तथ्य यह भी है कि वे अपने शरीर पाँच फुट पाँच इंच वजन छाछठ किलो को ठीक रखने के लिए cricket के मैदान से सीधा बैडमिंटन के मैदान में पहुंच जाया करते थे। अब चलिए sunil gavaskar की पर्सनल लाइफ के बारे में जानते हैं। इनका पूरा नाम सुनील मनोहर गावस्कर है। इनका निकनेम सनी है और एक और निकनेम है जो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे। यह प्रोफेशन से फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर रहे हैं। इनका जन्म दस जुलाई उन्नीस सौ उनचास में हुआ है। इनका बर्थ प्लेस मुंबई में है। इनका जन्म मुंबई में हुआ है। इनका ज़ोडिएक साइन कैंसर है। इनकी नेशनलिटी इंडियन है। Home town Mumbai Maharashtra India है। इन्होंने अपनी कॉलेज कंप्लीट की है सेंट जेवियर्स कॉलेज बॉम्बे से। अब sunil gavaskar के माता पिता का नाम जानते हैं। sunil gavaskar के पिता का नाम मनोहर गावस्कर, माँ का नाम मीनल गावस्कर। इनकी दो बहनें हैं, एक का नाम नूतन गावस्कर, एक का नाम कविता विश्वनाथ। ये रिलीजन से हिंदू हैं। इनकी हॉबीज की बात करी जाए तो इन्हें मैचेस खेलना पसंद है, रेसलिंग देखना पसंद है, बैडमिंटन खेलना पसंद है और किताबें पढ़ना बहुत ही पसंद है। अब sunil gavaskar के इंटरनेशनल cricket डेब्यू की बात करते हैं। इनका टेस्ट में पहला डेब्यू छह मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर में वेस्ट इंडीज के खिलाफ हुआ था। ओ डी आई में इन्होंने डेब्यू तेरह जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर में इंग्लैंड के खिलाफ किया था। इनके इंटरनेशनल रिटायरमेंट की बात करी जाए तो टेस्ट से इन्होंने तेरह मार्च उन्नीस सौ सतासी में पाकिस्तान के खिलाफ लिया था। ओ डी आई में पांच नवंबर उन्नीस सौ सतासी में इंग्लैंड के खिलाफ लिया था। अब चलिए दोस्तों इनके Records की बात करते हैं। रिकॉर्ड नंबर वन, ये पहले भारतीय हैं जिन्होंने टेस्ट में एक हजार रन पूरे किए थे। रिकॉर्ड नंबर टू, सबसे ज्यादा टेस्ट सेंचुरीज बनाने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम हुआ करता था। इन्होंने चौंतीस सेंचुरीज बनाई हैं जिसे बाद में भारतीय टीम के बल्लेबाज सचिन ने तोड़ा। रिकॉर्ड नंबर थ्री, इन्होंने अपने पहले ही डेब्यू सीरीज में सबसे ज्यादा सात सौ चौहत्तर रन बनाए हैं जिसे आज तक कोई भी तोड़ नहीं पाया है। रिकॉर्ड नंबर चार, यह मात्र एक खिलाड़ी हैं जिन्होंने दो बार लगातार चार सेंचुरीज लगाई हैं स्केन और वानखेड़े स्टेडियम पर। रिकॉर्ड नंबर फाइव, इन्होंने अपनी अट्ठावन सेंचुरीज अठारह अलग अलग खिलाड़ियों के साथ खेलकर लगाया है। रिकॉर्ड नंबर सिक्स, सौ कैचेस टेस्ट cricket में नॉन विकेट कीपर के तौर पर लेने वाले ये पहले खिलाड़ी हैं। अब sunil gavaskar की कंट्रोवर्सीज की बात करते हैं। sunil gavaskar खेलते हुए और खेलने के बाद भी विवादों में घिरे रहे। नाइनटीन एटी वन में मेलबर्न में गावस्कर को आउट दिए जाने पर उन्होंने अपने साथी खिलाड़ियों को भी मैदान से खींच के बाहर कर दिया। इस बात पर मीडिया ने गावस्कर को लेकर तीखी आलोचनाएं की। इसके बाद हरभजन सिंह के मंकी गेट के बयान पर भी ऑस्ट्रेलियन मीडिया ने गावस्कर की आलोचना की। अब चलिए sunil gavaskar के अवार्ड्स के बारे में बात करते हैं। नाइनटीन सेवेंटी फाइव में इन्हें अर्जुन अवार्ड दिया गया था। नाइनटीन एटी में इन्हें सरकार के द्वारा पद्म भूषण अवार्ड मिल चुका है। नाइनटीन एटी में इन्हें आई सी सी द्वारा विजडन अवार्ड भी मिल चुका है। सुनील गावस्कर मैरिटल स्टेटस की बात करी जाए तो इनकी शादी हो चुकी है। इनकी Wife का नाम मार्शनील गावस्कर है। sunil gavaskar की शादी उन्नीस सौ चौहत्तर में कानपुर के एक लेदर बिजनेसमैन की बेटी मार्शनील गावस्कर से हुई।
इनके एक बेटे भी हैं जिनका नाम रोहन है। वे भारतीय टीम की ओर से cricket खेल चुके हैं। रोहन गावस्कर ने भारत के लिए ग्यारह ओ डी आई इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं, लेकिन टीम में वे अपनी जगह स्थापित नहीं कर पाए। अब हम आपको sunil gavaskar के घर की कुछ तस्वीरें दिखाएंगे। ये रही sunil gavaskar के घर की कुछ तस्वीरें जो हम आपको साझा कर रहे हैं। अब इनके कार की कलेक्शन की बात करी जाए तो इनके पास B M W five series sedan है जिसकी कीमत सत्तर लाख रुपए है। sunil gavaskar की टोटल Net Worth दो सौ छब्बीस पॉइंट बयासी करोड़ रुपए है। तो दोस्तों ये रही sunil gavaskar की लाइफस्टाइल वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही हमें कमेंट में ये लिख कर बताएं कि अगली वीडियो आप किस क्रिकेटर के ऊपर देखना पसंद करेंगे।